पूरे देश में और दिल्ली में पिछले कुछ दिनों में जो कोरोना की स्थिती बनी है उसको देखते हुए हमें दिल्ली में आज से लॉकडाउन चालू करना पड़ा आज सुबह छे बजे से दिल्ली में सभी गतिविधियों के ऊपर रोक लगाई गई है केवल essential services को छोड़के सब लोगों को घर में रहने की हिदायत दी गई है किसी को घर से बाहर नहीं निकलना है केवल essential services के लिए खाने के लिए, दवाईयों के लिए, सबजीयों के लिए, दूद के लिए इन चीजों को जो लोग supply करते हैं, वो लोग अपने घर से निकलेंगे और वो अपने दुकान चलाएंगे या ट्रांसपोर्ट, अगर सबजीयों का या करना है या manufacturing किसी चीज़, खाने की या दवाईयों की या उसके लिए और जो लोग मालीजी खरीदने के लिए जाना है, तो वो लोग निकलेंगे बाकी लोग घर में रहेंगे ये आज सुबह 6 बजे से लागू कर दिया गया बहुत सारे लोग इसको follow कर रहे हैं कुछ लोग हमने देखा follow नहीं कर रहे हैं उन लोगों के लिए मैं कहना चाहता हूँ कि अच्छे से समझ लें कि हमें ये क्यूं करना पड़ा, हम ये क्यूं कर रहे हैं हमारी कोई इच्छा नहीं है आप सब लोगों को तकलीफ पहुँचाने की ये इसलिए कर रहे हैं आपकी सेहत के लिए कर रहे हैं पूरी दुनिया में फैल चुका है, पूरी दुनिया के अंदर तबाही मचा चुका है, और हम देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों से कि किस तरह से दुनिया के कई ऐसे शेहरों में developed countries के अंदर, जो बहुत advanced countries हैं, उन countries के अंदर हजारों लोगों के मौत हो गई है, ये वाइर सर्च नहीं हुई है, इसलिए हमारी किसमत अच्छी है, उपर वाले के कृपा है कि भारत में ये वाइरस थोड़ा लेट आया, तो दूसरे देशों में इस वाइरस से क्या-क्या समस्याएं हुई, दूसरे देशों ने इस वाइरस से निपटने के लिए क्या-क्या कदम तो फिर हमसे बेवकुफ कोई नहीं होगा, एक चीज तो ये साफ दिख रही है कि ये वाइरस फैलता बहुत ज़्यादा तेजी से है, ये वाइरस इतनी तेजी से फैलता है कि अगर इसको रोकने के लिए सक्त कदम ना उठाए, उठाए जाए तो कुछ दिनों के अंदर य आज से एक महीना पहले 23 फरवरी को इटली में केवल 100 केस थे, केवल 100 केस और आज इटली में 40,000 से ज़्यादा केस हैं एक महीने में, केवल एक महीने में, 40,000 से ज़्यादा केस हैं इटली में और 5,000 लोगों से ज़्यादा की मौत हो चुकिया इटली में, एक महीने में, इ और एक आदमी की मौत होई थी 39 फरवरी तक आज अमरीका में 35,000 से ज़्यादा केस हैं और 418 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है तो कोई ये ना सोचे कि मेरे को नहीं होने वाला ये किसी को भी हो सकता है ये वाइरस ना आदमी देखता ना औरत देखता ये वाइरस ना अमीर देखता ना गरीब देखता ये वाइरस कुछ नहीं देखता इतनी तेजी से ये वाइरस फैलता है इसको फैलने से रोकने के लि इसलिए हम लोगों को ये lockdown करना पड़ा आज दिल्ली में 30 केस हुए है अभी तक इन 30 केसे में से 23 केस ऐसे हैं जो विद्विशों से आये थे लोग बाहर से आये थे वो वहां से लेके आये थे इन 23 लोगों ने अपने अपने घरों के अंदर 7 लोगों को और किया है साथ लोगों को फैलाया है तीस लोग हुए तो अभी ये देखके लगता है कि दिल्ली की स्थिती मोटे मोटे तोर पे कंट्रोल में है अच्छी बात है लेकिन अभी पीट सब्थवाने की बात नहीं है अभी हमें कंट्रोल करने की जरूरत है अगर इस वक्त हमने कंट्रोल कर दिल्ली के अंदर माल लीजे 15-20,000 केस हो गए हमारे अस्पतालों के अंदर इतनी जगे नहीं हो कि दिल्ली के सारे बेड कम पड़ जाएंगे और अगर ये इतने जादा फैल गए तो एक तरफ तक कोरोना बड़ी तेजी से फैलेगा इसको कंट्रोल फिर लॉकडाउन कर तब मुश्किल हो जागा और लोगों की कितनी मौत हो सकती है इसलिए ये लॉकडाउन करना पड़ रहा है मेरी आप सब लोगों से विंती है हमने पूरी ताकत लगा दिये इसको रोकने के लिए सरकार की सारी ताकत लगा दिये केंदर सरकार सारी रज्य सरकारे मिलके इसको रोक करने के लिए कोशिश कर रही है आपका साथ चाहिए अब सब लोग आज के बाद लॉकडाउन का पूरा पालन करेंगे लॉकडाउन आज सुबह से शुरू हुआ हो सकता है आपके कुछ बहुत ज़रूरी काम थे जिसके लिए आज आप निकले लेकिन कल से अब सकती की अगर लॉकडाउन का पालन नहीं हुआ तो सरकार को सकती करनी बढ़ेगी आपके साथ और हम सकती करेंगे आपकी जिंदिगी के लिए कर रहे हैं आपको बचाने के लिए कर रहे हैं ताकि आपको कोरोना ना हो और इसलिए भी कि दूसरों को कोरोना ना फैले इसके लिए हम सकती करें तो आप दुरा मत मानियेगा दूसरी चीज इस दोरान गरीबों को बहुत जादा मार पड़ रही है गरीब लोग जो रोजी रोटी रोज कमाते थे और खाते थे उन लोगों को बहुत मार पड़ रही है हम देख रहे हैं उसके लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं आने वाले सामय में और भी जो कदम उठाने पड़ेंगे हम नहीं चाहते कि एक तरफ आपको कुरोना से बचाएं और दूसरी तरफ आप भुखमरी से मर जाएं तो एक तो हमने मैंने अलान भी किया था 72 लाख लोगों को दिल्ली में हर व्यक्ति को साड़े साथ किलो चावल या मिक्स जो भी है साड़े साथ किलो राशन हर व्यक्ति को 72 लाख लोगों को दे रहा हैं फ्री में देंगे राशन दूसरा साड़े आठ लाख लोगों को बुजुर्गों को विधवाओं को हैंडिकेप्ट को हम पांच-पांच-चार जार या पांच-जार उपे उनको दे रहे हैं कुछ लोगों को 4,000 कुछ लोगों को 5,000 एक जितने हमारे रैन बसे रहे हैं नाइट शेल्टर हैं इसमें हमने लंच और डिनर का इंतिजाम कर दिया है खाने का जिसको भी अगर कभी दिक्कत हो खाने की अगर उनके घर में कमी है वैसे तो मैं समझता हू लोगों को घर में अगर राशन पहुंच जाएगा तो उनको नहीं लगता मुझे की खाने की दिक्कत होनी चाहिए और ये 72,000,000 लोगों को 31 तारिक 30 मार्च तक राशन की दुकानों में पहुंच जाएगा आप लोग अपना अपना राशन कार दिखा के आप लोग लेके आ सकते हैं साड़े आठ लाख लोगों को पांच हजार उपे पेंशन उनके एकाउंट में साथ अपरेल तक चली जाएगी तो आपको भी पैसा मिल जाएगा नाइट शेल्टर में अर्ड़ी हमने इंतिजाम कर दिया है और सुबह शाम खाना मिलना चालो हो गया आप दो टाइ में खाना भेज देंगे हम नहीं चाहते कि कहीं लोगी कटे हो और उस वज़े से तो मुझे लगता है कि इससे सभी मोटे मोटे तौर पे जितने भी गरीब हैं उन गरीब लोगों को इससे मदद मिलेगी कई लोगों के मेरे पास फोन आ रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं इसमें हम मदद करना चाहते हैं सरकार के मदद करना चाहते हैं हमें सब का साथ चाहिए सब लोगों का पूरे समाज को और पूरी सरकार को सब लोगों को मिल के अभी काम करना पड़ेगा इसी वक्त यही वक्त है जब सारी दुनिया के अंदर हलचल मची हुई है सारी दुनिया खत् खाने का, इंसान का, इंसान के काम आने का, मिरी आप सब लोगों से बिनती है, आप जितने लोगों से हो सके एक चीज, किसी को भूखे मत मरने देना, भगवान ने आपको दिया है, भगवान ने अगर आपको पैसा दिया तो ये सोचना वो इसी दिन के लिए दिया था कि ऐसे दिन काम आएगा जितना जादा हो सके अपने जान पैचान वालों को जितने लोगों को एंशॉर करो कि कोई भी भूग से ना मरे दूसरा आपके जितने करमचारी हैं आपके घर में आया काम करती है ड्राइवर काम करता है आपके कुप काम करते हैं आपके घर में जितने लोग काम करते हैं, आपके दफ्तर में जितने लोग काम करते हैं, आपके फैक्टरी में जितने लोग काम करते हैं, जितने मजदूर काम करते हैं, डेली वेजर काम करते हैं, कैजवल लेबरेर काम करते हैं, ठेके पर काम करते हैं, जितने ठेकेदारों के यहां ठेके पर करमचारी का करते हैं किसी की तंखा मत काटना बहुत पाप लगेगा किसी की तंखा मत काटना सरकार भी सकती करेगी किसी की तंखा मत काटना हो सके तो थोड़ा सा advance दे देना उनको ताकि उनके घर का गुजारा चल सके और वो इस दोरान घर में रह सकें किसी को भूखा मत मरने देना और एक चीज मेरे पस कई लोगों के phone आ रहे हैं जितने बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत गरीब हैं और किराए पे रह रहे हैं मकान मालिकों से मेरा न पतलो, एक महीने बाद ले लेना, दो महीने बाद लेना, किष्टों में ले लेना उससे, लेकिन अभी लोगों की रोजी रोटी चली गए, उनसे किराया मत लेना. मेरे पास कुछ प्रश्न आये हैं, एक तो कुछ लोगों ने पूछा है, कि जी हम ये दवाई बनाते हैं, हम मास्क बनाते हैं, हम सैनिटाइजर बनाते हैं, हमारी फैक्टरी है, तो क्या हम फैक्टरी चला सकते हैं? मैं ये साफ कर दूँ कि essential services, यानि कि दवाईया बनाने वाली, या medical equipment बनाने वाले, या mask बनाने वाले, sanitizer बनाने वाले, ये जितने भी लोग हैं, ये दुकाने भी खुलेंगी, इसका transport भी allowed है, और इसकी manufacturing भी allowed है, ये सब कुछ allowed है, ये सारी activities allowed है, इसके उपर कोई शंका नह होने चाहिए, खाने की चीज़ें, सबजियां, दूद, दूद का transport भी होगा, जो जो किसान दूद निकाल के milk के plants में ले जाते हैं, milk के plants भी चलेंगे और दूद की विक्री भी होगी, vegetables है, सबजियां हैं, उनके दुकाने भी खुलेंगी, किसान सबजियां मंडी में भी ल आज हमने सुना कि कई जगे अस्पतालों में जल बोड के करमचारियों को, बिजली के करमचारियों को, essential services वालों को दिक्कत आई, क्योंकि हमने transport बहुत कम कर दिया, तो मैं देखता हूं कि अक्सर इस किसम के करमचारी जो हैं, वो बसों में travel करते हैं, कल हमने इसको 25% कर दि चलेंगी, मुझे लगता है उससे आप लोगों को सुविधा मिलेगी और किसी को भी अपने घर से, essential services के लिए काम करके करने के लिए, जाने के लिए किसी को दिक्कत नहीं होगी, तो फिर से मेरी आप लोगों से विंती है कि इसमें lockdown में आप साथ दीजिए, आप ही के लिए कर रहे हैं, अगर हम सारे जने मिलके, दस लोगों के भी जान बचा पाए, तो मुझे लगता है कि हमारा ये सफल हो जाएगा, बहुत बहुत शुक्रिया